How to fix cellular network issues Or Mobile Data Problem in any OnePlus series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने OnePlus के डिवाइस में सेलुलर डेटा और Cellular Network Issue problem solve कैसे कर सकते हैं। ठीक है, Cellular Network Issue Or Mobile Data Problem solve कैसे कर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। तो अगर दोस्तों आपको इसके रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है नेटवर्क और डेटा दोनों का, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों ये दोनों जो प्रॉब्लम है वो रिलेटेड है। ठीक है, दोनों ही प्रॉब्लम यहाँ पे रिलेटेड है एक दूसरे के साथ में। अगर नेटवर्क अच्छा नहीं होगा तो डेटा भी अच्छा नहीं होगा, तो आपको डेटा फिक्स करना है। ठीक है, आपको नेटवर्क फिक्स करना है, डेटा फिक्स करना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो आपको जाना है सेटिंग, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। ठीक है, इस तरह का इंटरफेस रहेगा तो आपको नीचे आना है और उसके बाद सिस्टम पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट आपको क्या करना है, रीसेट ऑप्शन पर जाना है, reset WiFi mobile and Bluetooth पर क्लिक करना है, अपना सिम सेलेक्ट करना है और रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर देना है और नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखें कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप अपने मोबाइल के जो सिम है उसको रिमूव कीजिए। ठीक है, सिम को इजेक्ट करके इंसर्ट करके देखें और उसके बाद चेक करें कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो वाईफाई एंड नेटवर्क पर जाके अपना एयरप्लेन मोड को इनेबल कर दें। इनेबल करने के बाद आप करीब वेट कीजिए एक मिनट और उसके बाद डिसेबल करके देखिए, इससे आपका नेटवर्क आपको मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा भी इम्प्रूवमेंट है तो अच्छी है, और अगर नहीं है, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, ठीक है, तो आपको सिम एंड नेटवर्क पर जाना है। उसके बाद प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप को स्विच करें, पहले टू जी पर सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद फोर जी पे दोबारा से कनेक्ट करें, अपना सिम को ओपन करें और यहाँ पे इंटरनेट फिक्स करने के लिए आपको एक्सेस पॉइंट नेम पर जाना है, थ्री डॉट्स में क्लिक करना है, रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देना है, इससे A P N setting reset हो जाएगा। ठीक है, एंड then check करके देखें कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो वॉल्ट को इनेबल करें, वाईफाई कॉलिंग को डिसेबल करें और अपना नेटवर्क ऑपरेटर उसको स्विच करें। ठीक है, अगर ऑटोमेटिकली पर है तो आप इसको मैनुअली पर सेट करें, अगर मैनुअली पर आपने सेट कर रखा है तो इसको ऑटोमेटिक सेट करें। तो इस तरीके से आपको जो है नेटवर्क सिलेक्शन यहाँ पे करना होगा। तो इस तरीके से आप इस सेटिंग को फॉलो अप कर सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो आपको क्या करना है, आपके मोबाइल पे डेटा सेवर वगैरह चेक करें, ठीक है, डेटा सेवर वगैरह चेक करें, अगर इनेबल्ड है बंद कीजिए। और आपके मोबाइल पे डेटा यूजेस, डेटा लिमिट वगैरह चेक करें, अगर ऑन है तो उनको भी बंद करें। तो इस तरीके से आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। साथ ही साथ आपके सिस्टम पर जाइए, अपना सिस्टम को अपडेट कीजिए, अगर अवेलेबल है तो अपडेट करें। अपडेट करने के बाद ही दोस्तों आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। मोबाइल पे काफ़ी ज़्यादा network problem, network issue, data problem है तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट करना होता है, तो उसके बाद अपने आप ही आपका प्रॉब्लम भी फिक्स्ड हो जाएगा। मेक श्योर आप अपने मोबाइल के रिचार्ज वगैरह भी चेक करें, ठीक है। तो ये सारे सॉल्यूशन है दोस्तों जिसके मदद से आप Cellular Network और Mobile Data Problem सॉल्व कर सकते हैं। अगर दोस्तों सारे सॉल्यूशन करने के बाद भी अगर प्रॉब्लम आते हैं तो सर्वर का इशू भी हो सकते हैं। आप चाहे तो अपने नेटवर्क ऑपरेटर को कॉल करके भी पूछ सकते हैं। नेटवर्क ऑपरेटर का जो नंबर है वो आपको मिलेगा, गूगल पे भी मिल जाएगा, आप जाके वहाँ पे सर्च कर सकते हैं, ठीक है। आपके जिस भी सिम है उसी के नेटवर्क ऑपरेटर को कॉल करना है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने Cellular Network Issue और Mobile Data Problem सॉल्व कर सकते हैं। आज के लिए बस इतने, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.